अस्सलाम डियर कैंडिडेट Sindh police में रिसेंटली जितनी भी जॉब्स की अनाउंसमेंट की गई थी, जिसमें S P U driver constable bomb disposal और लेडी कांस्टेबल की ब्रांचेस शामिल है। इन ब्रांचेस में जो है जॉब की अनाउंसमेंट हुई थी, इनमें जो है काफ़ी सारे लड़के और लड़कियों ने अप्लाई किया है। अब अप्लाई करने के बाद आप लोगों का जो पहला टेस्ट है वो रिटन टेस्ट है। Written test S T S लेगा या फिर पुलिस डिपार्टमेंट खुद लेगा, किस तरह से आप लोगों का रिटन टेस्ट होगा। उसके अलावा जो है टेस्ट पास होने के बाद उसी दिन रनिंग होगी या फिर कुछ टाइम लगेगा। नेगेटिव मार्किंग होगी या नहीं होगी, टोटल कितने नंबर का पेपर होगा और कितने नंबर वाला इसमें पास होगा। जो पेपर है उसमें ऐसे भी आएगा या सिर्फ और सिर्फ एमसीक्यूज़ आएंगे। उसके अलावा STS का प्रोसेस कितने महीने चलेगा, कितने महीने बाद जो है आपको अपॉइंटमेंट लेटर मिलेंगे, ये तमाम चीज़ें मैं आपको बताऊंगा इस वीडियो में। इससे पहले Sindh police में जो भर्ती का अमल है वो पीटीएस करता था। पीटीएस के बारे में तमाम लड़कों को पता था कि किस तरह से टेस्ट होता है, कहाँ जाना होता है, कितने नंबर वाला पास होता है, नेगेटिव मार्किंग होती है नहीं होती, इनके हवाले से जो है तमाम लड़कों को पता था। अब यहाँ पर STS जो है पहली बार आया है, पहली बार Sindh police में भर्ती कर रहा है, तो इसके हवाले से किसी लड़के को कुछ भी नहीं पता, हर चीज़ जो है इसमें नहीं होगी, किस तरह से इसका प्रोसेस चलेगा, इस चीज़ को लेके लड़के काफ़ी परेशान हैं। तो मैंने जहाँ तक इसकी मालूमात इकट्ठी की है, मालूमात इसकी जमा की है, वो मैं आपके साथ शेयर करूँगा इस वीडियो में। वीडियो आप लोग एंड तक कंप्लीट वॉच करें, ठीक है। पहला जो सवाल था, रिटन टेस्ट कौन लेगा। देखें, आपका जो रिटन टेस्ट है वो STS ही लेगा। STS जो आपका टेस्टिंग सर्विस होता है, जिसको सिलेक्ट किया जाता है आपके प्रोसेस में, यानी कि आपकी भर्ती के लिए। अब यहाँ पर देखें, STS जो है आपसे रिटन टेस्ट भी लेगा और आपकी रनिंग भी लेगा। ये दो टेस्ट जो हैं आपसे STS लेगा। बाकी इंटरव्यू, मेडिकल वेरिफिकेशन ये पुलिस डिपार्टमेंट खुद लेता है, ठीक है। STS का काम है रिटन टेस्ट और रनिंग में जो लड़के पास हुए हैं उनकी लिस्ट बना के डिपार्टमेंट को सेंड करना, डिपार्टमेंट के हवाले करना। बाकी डिपार्टमेंट जो चाहे वो करे, वो डिपार्टमेंट के ऊपर है। उसके बाद जो है रिटन टेस्ट के बाद उसी दिन रनिंग होगी या फिर कुछ टाइम बाद होगी। देखें, रनिंग जो है उसी दिन पॉसिबल नहीं है, क्योंकि आपका रिटन टेस्ट कंप्यूटराइज तो होगा नहीं जो आपसे उसी दिन जो है आपका रिजल्ट आ जाए और आपको उसी दिन रनिंग करवा दें। आपका रिटन टेस्ट जो है पेपर्स पर लिया जाएगा और उसका रिजल्ट जो है कम अज़ कम पंद्रह बीस दिन महीने में आता है। जैसे ही आपका रिजल्ट आएगा उसके कुछ दिन बाद जो है आपकी रनिंग होगी, ठीक। उसके अलावा नेगेटिव मार्किंग होगी या नहीं होगी, नेगेटिव मार्किंग के हवाले से लड़के काफ़ी परेशान हैं, लेकिन मैं आपको बताता चलूँ, डिपार्टमेंट की तरफ से अभी तक नहीं बताया गया है कि नेगेटिव मार्किंग होगी या नहीं होगी। अल्लाह करे ना हो, लेकिन ऐसी कोई अपडेट आती है तो मैं आपको ज़रूर बताऊंगा। डिपार्टमेंट की तरफ से, STS की तरफ से अभी तक नहीं बताया गया कि आपकी नेगेटिव मार्किंग होगी या नहीं होगी, ठीक है। पेपर में मजमून भी लिखना होगा या नहीं लिखना होगा। देखें, आपका जो मजमून है वो आपसे सिर्फ़ और सिर्फ इंटरव्यू में लिखवाया जाता है। इंटरव्यू पुलिस डिपार्टमेंट का जो होता है उसमें ऐसे लिखवाया जाता है, रिटन टेस्ट में ऐसे नहीं लिखना होता। रिटन टेस्ट में आपके सिर्फ़ और सिर्फ एमसीक्यूज़ ही आते हैं। इस चीज़ की टेंशन ना लें कि आपको रिटन टेस्ट में जो है मजमून भी लिखना होगा। उसके अलावा STS का प्रोसेस कितने महीने चलेगा। देखें, पीटीएस इससे पहले जो है Sindh police में भर्ती कर रहा था, जैसे मैंने आपको बताया, वो कम अज़ कम जो है एक साल डेढ़ साल तक आपका प्रोसेस चला जाता था। लेकिन अब STS जो है पहली बार आया है, वही बात है, STS फर्स्ट टाइम इसमें जो है भर्ती कर रहा है। अब STS कितने टाइम लेता है, छः महीने लेता है, एक साल लेता है, दो साल लेता है। ये तो STS का जब पहला टेस्ट होगा उसका रिज़ल्ट आएगा, उसके उसके बाद ये जो है हम इसका अंदाज़ा लगा सकते हैं कि ये कितना टाइम ले रहा है, ठीक है। तो इस चीज़ को ले, इन तमाम चीज़ों को लेकर आप लोग परेशान ना हों। आप लोगों का रिटन टेस्ट की डेट इंशाल्लाह ईद के बाद आएगी। आप लोग अपने टेस्ट की तैयारी जारी रखें, सिलेबस भी आ जाएगा इंशाल्लाह, नेगेटिव मार्किंग का भी पता चल जाएगा, तमाम चीज़ों का पता चल जाएगा। आप लोग इन चीज़ों के बारे में ना सोचें, अपने टेस्ट की तैयारी करें। चैनल पर वीडियोस बनी हुई हैं, उन वीडियोस को जो है आप लोग वॉच करें। उसके अलावा जो है डिस्क्रिप्शन में मैंने WhatsApp group का लिंक दे दिया है, उस लिंक पर क्लिक करके WhatsApp group को ज्वाइन कर लें। और नीचे जो है डिस्क्रिप्शन में मैंने अपने दूसरे चैनल का लिंक दिया है, तो काइंडली आप लोगों से छोटी सी रिक्वेस्ट है, उस चैनल को भी सब्सक्राइब कर लें। ये थी आज की वीडियो, मिलते हैं आप लोगों से अगली वीडियो में।